अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों फ्री में हमेशा मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहले जो खबर आ रही है, it's Saudi's duty to evacuate Kuwaiti. दोस्तों, आप लोगों को तो पता ही होगा कि सूडान में और इसराइल के बीच में काफ़ी तनावपूर्ण दोस्तों माहौल बना हुआ है, जिसके वजह से दो मस्जिदों में वहाँ पे कुछ लोग कुवैती के ऐसे थे जो कि सूडान में फंसे हुए थे, पर सऊदी अरेबिया की मदद की वजह से और सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट की मदद की वजह से कुछ कुवैतियों को वहाँ पे निकाला गया। इसके निकालने के बाद दोस्तों कुवैत की तरफ से सऊदी हुकूमत को शुक्रिया अदा किया गया और, और कहा गया कि दोनों देशों में रिश्तों में और काफ़ी ज़्यादा बेहतरी पहले से आएगी। तो साथियों, ये, ये दोनों दोनों देश में काफ़ी ज़्यादा इससे दोस्तों रिश्ता बेहतर होगा, क्योंकि कतर और सऊदी में पहले वैसे रिश्ते नहीं थे, पर अब दोस्तों वैसे अच्छा होने वाला है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो है, residency of over 1.515 million expat revoke in last three year. साथियों, आपको बता दूं कि इंडियन कम्युनिटी की तरफ से ये बता, इंडियन कम्युनिटी की तरफ से पहला जो first place among the community होता है उसमें सबसे ज़्यादा कुवैत से जो है वो इंडियन एक्सपर्ट को रिवोक किया गया, यानी निकाला गया, जो कि लगभग नौ लाख पैंसठ हज़ार सात सौ सात सौ चौहत्तर लोगों को अब तक निकाला जा चुका है। जो और कुल मिला के दोस्तों 1.15 मिलियन, यानी मान के चलिए कि ग्यारह लाख पचास हज़ार लोगों को निकाला जा चुका है दोस्तों तीन सालों के अंदर, जिनमें से सबसे ज़्यादा जो था वो भारतीय, भारतीय मूल के जो रहने वाले जो प्रवासी मजदूर हैं वो कुवैत से निकाला गया है। तो ये साथियों ऑफिशियली मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से एक आंकड़े के तहत दोस्तों बताया गया, जिनमें से सबसे ज़्यादा इंडियन, इंडिया, इंडिया कम्युनिटी के लगभग नौ लाख पैंसठ हज़ार सात सौ चौहत्तर देखा गया है। अगली खबर दोस्तों जो कुवैत से साथियों आ रही है, court outcome and sentence in traffic courted cases. खबर दोस्तों ये है, according to recent statistics issue ministry of justice there 3577 cases pending the country traffic court. यानी दोस्तों कुवैत में मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस की तरफ से ये कहा गया कि लगभग 3577 ऐसे केस पेंडिंग है जो कि ट्रैफिक कोर्ट में वहां पे पहुंचा है। ये भी बताया गया the month of January February which 1559, यानी जनवरी और फरवरी के महीने में लगभग पंद्रह सौ उनचास केसेस को वहां पे दर्ज किया गया है। और उसमें रिकॉर्ड दोस्तों इसमें फाइन जो रिकॉर्ड किया गया बताया गया है कि लगभग इस महीने बासठ हज़ार Kuwaiti including to thirty five thousand nine hundred twenty K D in January और twenty six thousand three hundred in February, यानी दोस्तों पैंतीस हज़ार नौ सौ बीस के डी जनवरी में वसूला गया और छब्बीस हज़ार तीन सौ के डी फरवरी में वसूला गया। कुल मिला के बासठ हज़ार कुवैती दिनार तक का दोस्तों जुर्माना जो है वो वसूल किया जा चुका है ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से। तो साथियों अब इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुवैत में कितना ज़्यादा लोग वहाँ पे ट्रैफिक का वायलेशन करते हैं, इतना ज़्यादा एक्सीडेंट वगैरह इसीलिए होता है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जा रही है साथियों department of Hajj and Umrah affair ministry of endowment Abdul Al Baizan Islamic affair की तरफ से आ रही है। तो साथियों बता दूं साथियों इस साल जो है कुवैत से कुछ महीनों में लगभग चवालीस हज़ार से छः सौ तेरह कुवैती जो है वो उमरा के लिए सऊदी अरेबिया गए हुए थे। तो साथियों बता दूं, इस साल जो है हर साल के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा लोग वहाँ पे उमरा करने गए हैं। और ये भी बताया जा रहा है कि इस बार इस बार रमज़ान के दोस्तों बहुत लोग हज के लिए जाना शुरू कर करेंगे। तो इस बार हज भी, हज करने के लिए भी ज़्यादा हर साल से ज़्यादा कुवैत से सऊदी अरेबिया इस बार जाने वाले हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों कुवैत मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से आ रही है। तो दोस्तों बताया गया कि टेम्प्रोरी लगभग 33 प्राइवेट कॉस्मेटिक सर्जरी क्लिनिक्स को वहां पे बंद किया गया है इलीगल एक्टिविटी के आरोप में, यानी किसी तरह का एडवर्टाइजिंग रेगुलेशन का वो लोग वायलेशन कर रहे थे, जिसकी वजह से 33 प्राइवेट कॉस्मेटिक सर्जरी क्लिनिक्स को वहाँ पे बंद किया गया। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।